नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate D.P.Pandey और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सेक्सटॉर्शन क्या है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि कोई व्यक्ति के मोबाइल पर वीडियो कॉल आती है। वीडियो कॉल आने के बाद वह व्यक्ति उसको रिसीव कर लेता है और जब रिसीव कर लेता है तो देखता है कि सामने उस मोबाइल पे, उस कॉल पे कुछ सेक्सुअल एक्टिविटी हो रही है और आपका चेहरा भी सामने होता है। थोड़ी टाइम बाद वो कॉल एंड हो जाती है। जब तक आप समझते हैं कि क्या है कैसे है, तब तक वो कॉल एंड हो जाती है। अब थोड़ी टाइम में वो आपको वीडियो तैयार करके भेज दी जाती है। वीडियो कैसे तैयार होती है कि बहुत सारे स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप हैं जिसके ज़रिए आपके स्क्रीन पे क्या चल रहा है, जो कुछ भी चल रहा है उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है और वो रिकॉर्डिंग करके आपको भेज दी जाती है। और भेजने का मकसद क्या है उनका? भेजने का मकसद ये है कि आपको ब्लैकमेल करना, फिर उसके बाद आपसे पैसे की डिमांड की जाती है। आप कहते हैं कि पैसा नहीं दूंगा, मैंने ऐसा क्या किया, तो कहा जाता है कि ये वीडियो जो है जिसमें तुम्हारी फ़ोटो है और इसको वायरल कर दिया जाएगा इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, तुम्हारे रिश्तेदार जानेंगे, तुम्हारी बेइज्जती होगी। आदमी डर जाता है और वहीं से वो फंस जाता है। और एक बार जब स्टार्ट हो जाता है फंसना तो उससे निकलना उससे बड़ा मुश्किल हो जाता है और निकल नहीं पाता है। इसमें मेल भी हैं, इसमें फी-, फीमेल भी हैं। बहुतों ने बहुत कुछ बर्बाद किया है, कई लोगों ने तो सुसाइड भी कर लिया है। तो एक बार जो इसके गिरफ्त में आ जाता है वो आ ही जाता है और फंसा रह जाता है। इसमें आपने देखा होगा कि जब हम मोबाइल पे कोई गेम खेल रहे हैं या सोशल मीडिया पे हैं तो खटाक से एक लिंक आ जाता है, कुछ ऐसे ऐप के खुल के आ जाते हैं जिसमें लिखा जाता है कि, अ, लड़की से बात करने के लिए, प्राइवेट बात करने के लिए आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या लड़की से बात करने के लिए इस लिंक पे जाइए। ऐसा भी मैसेज आता है कि मैं अकेली हूँ, अगर कोई लड़का मुझसे बात करना चाहता है तो इस लिंक पे जाए। और आदमी क्या करता है कि यही काम उसको नहीं करना है लेकिन वो कर जाता है। करता क्या है कि उस लिंक पे चला जाता है या उस ऐप को डाउनलोड कर लेता है, वहाँ अकाउंट बना लेता है। और जो हैकर हैं, जो इस तरह के crime कर रहे हैं, जो साइबर crime कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन इतना ज़रूर पढ़े लिखे हैं कि वो सामने वाले की साइकोलॉजी को भांप लेते हैं, समझ जाते हैं कि कोई व्यक्ति लगता है कि इसमें रुचि रखता है इस तरह के चीज़ों में, इसलिए तो वो उस ऐप पे वो अकाउंट बनाया है और यहाँ आया है। तो वो इन चीज़ों को समझ जाते हैं और उसके बाद वो उनको ब्लैकमेल करने का अपनी स्कीम बना लेने लगते हैं। और उसके बाद वो वहाँ से बातें होती हैं, बातें होते होते चैट होती हैं, फिर नंबर का आदान प्रदान हो जाता है, व्हाट्सअप नंबर का हो जाता है। तो चैटिंग शुरू होती है, चैटिंग शुरू होते होते अब वो उधर से लड़की कहती है कि मैं चाहती हूँ कि हमारी बात वीडियो कॉल के ज़रिए हो। तो जब वीडियो कॉल के ज़रिए होती है तो फिर वो उसकी डिमांड होती है कि हम चाहते हैं कि आप अपने ना प्राइवेट पार्ट्स को दिखाएं। तो लड़के को लगता है कि यार इसकी इच्छा है तो क्यों ना इसको दिखाई दूँ। तो वो क्या करता है कि वो समझ नहीं पाता, इतना वो भावनात्मक रूप से बह जाता है कि समझ नहीं पाता है और अपने प्राइवेट पार्ट्स को शो करता है। और जब अपने प्राइवेट पार्ट्स को शो करता है उसके बाद वह अपेक्षा करता है कि सामने वाली जो व्यक्ति है वो भी अपने प्राइवेट पार्ट्स को शो करे। लेकिन जैसे ये कहता है सब कुछ होता है, वैसे ही कॉल एंड हो जाती है। तो ये देखा जाता है उसके बाद कि जो उनके बीच में बात हुई थी, जो वीडियो कॉल के ज़रिए हुई थी, सारी वीडियो तैयार करके उस व्यक्ति को भेज दी जाती हैं। उसके बाद उनको ब्लैकमेल किया जाता है, उनसे पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार जैसी कैपेसिटी हो, जब तक वो व्यक्ति देता रहेगा देता रहेगा उसके मांगने पर। और ये भी कहा जाता है कि यदि पैसे नहीं दोगे तो इसको इंटरनेट पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे वायरल कर दी जाएंगी। वो वायरल करते नहीं हैं, लेकिन वो धमकी देते हैं। इधर व्यक्ति इतना डरा होता है कि वो देता जाता है देता जाता है, तो वो उसमें फंसता जाता है फंसता जाता है, वो किसी से कहता भी नहीं है, अपनी इज्जत का डर होता है। तो दोस्तों, जब भी आपको लगे कि मैं इस स्कैम के गिरफ्त में आ गया हूं, मैं फंस गया हूं, मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो आपको उसी क्षण एक डिसीजन लेना पड़ेगा। और वो डिसीजन ये होगा कि आपको पैसे नहीं देने हैं, आपको वह बात अपने किसी करीबी, अपने रिश्तेदार या अपने माता-पिता से बता देनी है। जितना जल्दी हो उतना जल्दी बता देनी है, ताकि आप किसी नुकसान से बच सकें। और दूसरी बात, आपको लगता होगा कि आ, कह रहे हैं बताने के लिए इतना आसान थोड़ी होता है। सही बात, आसान नहीं होता है, क्योंकि जिस व्यक्ति के ऊपर बीत रहा होता है, परेशान होता है, उसे लगता है कि पाँच हज़ार दस हज़ार दे के मेरी इज्जत तो बच जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। आज तक मेरे पास बहुत सारी कॉल आई, बहुत सारे लोगों की समस्याएं आई, हर ने पैसा दिया है, एक बार दिया है, दोबारा मांगा है, दोबारा दिया है, दोबारा मांगा है। तो आपसे पैसे तब तक लिए जाएंगे जब तक आप दे सकेंगे। आपको धमकाया जाएगा कि आपकी इस वीडियो को वायरल कर दिया जाएगा, वही आपको डर होता है। और जब भी कोई कॉल आपके नंबर पे आती है तो उस कॉल को आप तुरंत वहीं पे ब्लॉक कर दें। और अलग नंबर से आती है, जितने भी नंबर से आती है, जैसे ही आप उठाते हैं तो उसे ब्लॉक करते जाइए। आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दीजिए और किसी तरह की कोई बात, किसी भी मैसेज का कोई रिप्लाई न करें। इन चीज़ों से आप वहाँ से बचिए और ध्यान रखिए, आप पैसा एक भी मत दीजिए। आप जो भी देंगे आपको लगेगा कि मैं पाँच हज़ार दे के बच जाऊंगा और वो मेरी चीज़ों को वायरल नहीं करेगा, तो ऐसा नहीं है, वो आपसे पैसा लेता रहेगा और आप फंसते जाएंगे। जो एक बार आप उसमें फंस गए और स्टार्ट हो गया, आप ब्लैकमेल होना शुरू हो गए, तो आप रुकेंगे नहीं, आप देते रहेंगे, वो लेता रहेगा। हो सकता है कि आपको कॉल आए कि मैं पुलिस से बोल रहा हूँ, मैं क्राइम ब्रांच से बोल रहा हूँ, आपके खिलाफ शिकायत है, आपके खिलाफ की एक वीडियो मिली है। तो ऐसी दशा में बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पुलिस इस तरह की कोई भी कॉल नहीं करती है, क्योंकि आप विक्टिम हैं, एक्यूज्ड नहीं हैं। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पीड़ित आप हैं, इस तरह की कोई कॉल नहीं आती। हाँ, आपको इस बात का ध्यान ज़रूर देना है कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके यह बात अपने फैमिली में किसी को ज़रूर बताएं, अपने करीबी दोस्त को बताएं कि आपके साथ क्या-क्या हुआ है, और इसकी तुरंत शिकायत आप पुलिस में जाके कर सकते हैं, साइबर क्राइम के पोर्टल पे जाके कर सकते हैं, ताकि यदि आपकी कोई वीडियो इंटरनेट पे डाली गई है या डाली जाती है, या आपको जिस माध्यम से वीडियो मिली उस डिवाइस को जाके उस डिवाइस को डीएक्टिवेट किया जा सके, डिलीट किया जा सके, और ये पुलिस का काम है। तो ज़रूर आप शिकायत ज़रूर करें कि आपके साथ इस तरह का हुआ है, अपराध आपके साथ हुआ है जो साइबर क्राइम है। तो दोस्तों, कभी भी इसको आप छिपाएं नहीं, जैसे ही होता है वैसे ही आप शिकायत ज़रूर करें। और इसके अलावा ये ध्यान रखें कि आपको भविष्य में कौन सी गलती नहीं करनी है। लास्ट में मैं आपको एक बात बताऊंगा कि जब भी आपके फ़ोन पे कोई इस तरह की वीडियो कॉल आती है, आप उस नंबर को नहीं जानते, उस व्यक्ति को नहीं जानते, तो उस कॉल को रिसीव न करें। हो सकता है कि सामने वाला कौन हो सकता है आप नहीं जानते और उसके शिकार हो सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आप रिसीव करते हैं उसके सामने आपका चेहरा होता है, हो सकता है सामने कोई सेक्सुअल एक्टिविटीज़ हो रही हो, तो उस पर आप थोड़ा सा जानिए, समझिए ये कौन है, उसको ऑडियो कॉल बात करिए। यदि वीडियो कॉल आ रही है तो उसे आप सावधानी से उठाएं और कोशिश ये करें कि जब आप उस वीडियो कॉल को रिसीव कर रहे हैं तो सामने कुछ आपका चेहरा नहीं होना चाहिए। आप इस तरह करके देख सकते हैं ताकि इधर का चेहरा है। यदि आपको लगता है कि नहीं डाउट है, क्योंकि आप डाउट करिए पहले से, लगता है कि नहीं कुछ गड़बड़ है, तो आप उन्हें वहीं ब्लॉक कर दें, उन्हें वहीं काट दें। आज की इस वर्चुअल दुनिया में बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं और ये जो कोविड काल से बहुत ज़्यादा लोग इसके शिकार हुए हैं। इस तरह के मेरे पास बहुत सारे मैसेज आए, बहुत सारे मेरे जानने वाले इसके शिकार हुए हैं। तो जानकारी रखिए और जो इस दुनिया में, वर्चुअल दुनिया में जो इस तरह के फ्रॉड हो रहे हैं इससे बचिए। और इसमें कोई भी व्यक्ति शिकार हो सकता है और जो शिकार होता है वो कहता नहीं है, वो कहता तब है जब पूरी पूरी तरह से फंस जाता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि और लोग भी इस फ्रॉड से बच सकें। चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।